Hi friends, online preparation with ARTI में आपका बहुत बहुत स्वागत है। एंड फ्रेंड्स, आज हम बात करते हैं यस टेट यानी बिहार टेट की, स्टेट टेट की। जी हाँ, नोटिफिकेशन जो है वो आ चुका है, आपको पता ही है। तो चलिए आइए आज इस वीडियो में हम बताते हैं कि इसकी एलिजिबिलिटी क्या होगी, योग्यता क्या होगी, और सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें जो पेपर है, पेपर एक, पेपर दो, वो किन लोगों के लिए है, कितनी वैकेंसीज यानी कितने पद, कितने पोस्ट आए हैं, सब कुछ हम इस वीडियो में देखेंगे, किस किस सब्जेक्ट के लिए कितने पोस्ट आए हैं। ओके, लेकिन उसके पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करिए एंड शेयर करिए। चलिए फिर स्टार्ट कर देते हैं। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पटना माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा यस टेट 2019 एवं शारीरिक शिक्षा एवं स्वास्थ्य अनुदेशक योग्यता परीक्षा भी साथ में हो रही है। यहाँ पे शारीरिक शिक्षा एवं स्वास्थ्य अनुदेशक योग्यता की परीक्षा भी साथ में हो रही है। निदेशक माध्यमिक शिक्षा शिक्षा विभाग बिहार पटना के विज्ञापन क्रमांक इतने इतने, दिनांक इतने, पत्रांक के अनुदेश दिनांक इतने इतने के द्वारा प्राप्त निर्देश के आलोक में माध्यमिक और उच्च माध्यमिक स्तर के माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा यस टेट आयोजित करने हेतु निम्न रूपेण विषयवार पदों का विवरण प्राप्त हुआ है। यानी कि यहाँ पे जो एग्जाम हो रहा है वो माध्यमिक और उच्च माध्यमिक स्तर के लिए है, ये चीज़ याद रखिएगा। यानी कि हम सीधे कह सकते हैं माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा हो रही है जिसमें सिर्फ और सिर्फ माध्यमिक और उच्च माध्यमिक स्तर के लिए है। अब यहाँ पे आके देखते हैं, पूरा विवरण देख लेते हैं, ठीक है ना। अगर हम यहाँ पे देखते हैं माध्यमिक वर्ग के लिए, तो माध्यमिक वर्ग की अगर बात की जाए क्लास की तो नाइन एवं टेंथ आ रहा है। विद्यालय है तो यस टीईटी परीक्षा आयोजित करने के लिए पेपर एक के तहत विषयवार पद का आयोजन किया जा रहा है। इसमें विवरण देख लेते हैं। और इसी तरह से क्योंकि ये माध्यमिक के लिए जिसमें नाइन एवं टेंथ क्लास है और उच्च माध्यमिक है जिसमें ट्वेल्थ, इलेवेंथ एवं ट्वेल्थ को रखा गया है। अब यहाँ पे यानी कि जो नाइन एवं टेंथ क्लास को जो पढ़ाएंगे वो माध्यमिक वर्ग के अंतर्गत आएंगे, पेपर वन वो कहलाएगा, और जो उच्च माध्यमिक यानी इलेवन ट्वेल्थ को पढ़ाएंगे वो पेपर टू कहलाएगा। वेरी इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे देख लेते हैं विषय जो और पोस्ट देख लेते हैं, किस विषय में कितने पद हैं। पद बहुत ज़्यादा है। अब यदि हम अंग्रेजी की बात करते हैं, अंग्रेजी सब्जेक्ट की, तो पद यहाँ पे सीधे पाँच हजार चौवन है। यदि हम बात करते हैं गणित की, मैथ की, तो पाँच हजार चौवन है। साइंस की बात करते हैं तो पाँच हजार चौवन है। सामाजिक विज्ञान की बात करते हैं तो पाँच हजार चौवन है। हिंदी की बात करते हैं तो तीन हजार पद यहाँ पे पोस्ट दिए गए हैं। संस्कृत की बात करते हैं तो एक हजार चौवन और उर्दू की बात करते हैं तो एक हजार। यदि हम टोटल यहाँ पे बात करते हैं माध्यमिक स्तर पे, माध्यमिक वर्ग के लिए यानी वर्ग नौ एवं दो के लिए तो पच्चीस हज़ार दो सौ सत्तर पद यहाँ पे निकाले गए हैं। इसी तरह से हम बात कर लेते हैं पेपर दो की, यानी पेपर दो में इलेवन से ट्वेल्थ क्लास को पढ़ाने के लिए उच्च माध्यमिक स्तर पर अंग्रेजी सब्जेक्ट में दो हज़ार एक सौ पच्चीस पद हैं। इसी तरह से गणित मैथ के लिए दो हज़ार एक सौ चार पद हैं, भौतिकी के लिए दो हज़ार तीन सौ चौरासी पद रखे गए हैं, रसायन शास्त्र के लिए दो हज़ार दो सौ इक्कीस पोस्ट हैं, प्राणी शास्त्र के लिए सात सौ तेईस, वनस्पति शास्त्र के लिए आठ सौ पैंतीस, कंप्यूटर साइंस के लिए एक हज़ार छः सौ तिहत्तर पोस्ट यहाँ पे रखे गए हैं। यदि हम टोटल की बात करते हैं तो बारह हज़ार पैंसठ पद यहाँ पे उच्च माध्यमिक के लिए निकाले गए हैं। यानी यदि हम टोटल दोनों की बात करते हैं तो बारह दस पैंतीस यानी सैंतीस हज़ार के समथिंग यहाँ पे वैकेंसी आपकी आई है। किसमें? बिहार के टेट में। अब चयन प्रक्रिया कैसी होगी, किस तरह से चयन किया जाएगा? तो देखिए चयन प्रक्रिया का जो इन्होंने स्तर रखा है वो रखा है उत्तीर्ण प्राप्त करने वाले सभी अभ्यर्थियों का चयन जो है वो उच्च प्राप्तांक से न्यून प्राप्तांक यानी घटते क्रम में होगा और मेरिट के आधार पे यानी विषयवार एवं कोटिवार पद जो होगा उसके आधार पे रखा जाएगा। यानी मेधा सूची, बिल्कुल शुद्ध हिंदी यहाँ पे यूज की गई है। मेधा सूची यानी जो मेरिट सूची होती है, मेरिट लिस्ट होती है, वो बनाया जाएगा। ठीक है, आवेदन करने की तिथि देख लेते हैं जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, तो वो आपकी नौ तारीख से नौ सितंबर से स्टार्ट हो गई है। टाइम बहुत कम दिया गया है, सिर्फ और सिर्फ 18 सितंबर यानी 18 लास्ट डेट है, वो भी सितंबर में ही। तो 9 सितंबर से आवेदन भरना स्टार्ट हो गए हैं। और अगर लास्ट डेट की हम बात करते हैं फ्रेंड तो वो है 18 सितंबर। ठीक है, और आवेदन जो है सिर्फ और सिर्फ जो वो है ऑनलाइन माध्यम से ही होगा। यदि हम वेबसाइट की बात करते हैं तो W W dot B S E B S TET two thousand nineteen dot in ये वेबसाइट है। यहाँ पे जाके आप ऑनलाइन मोड पे आवेदन कर सकते हैं, ऑफलाइन मोड पे आवेदन स्वीकार नहीं किए जाएंगे। परीक्षा कार्यक्रम देख लेते हैं यहाँ पे क्या है। तो यदि इस माध्यमिक विद्यालय का देखा जाए, पेपर प्रथम का फर्स्ट का देखा जाए तो वो आपका 10 से साढ़े बारह तक रहेगा, यानी ढाई घंटे का टाइम दिया गया है। और इसी तरह से उच्च माध्यमिक विद्यालय का देखा जाए सेकंड पेपर का, तो वो आपका दोपहर दो से साढ़े चार तक का टाइम दिया गया है, ढाई घंटे का टोटल टाइम दिया गया है। यहाँ पे यदि पेपर की बात की जाए तो पात्रता परीक्षा के प्रश्न बहु-, बहुकल्पिक होंगे, यानी कि मल्टीपल चॉइस के क्वेश्चंस आएंगे। वही है, मल्टीपल चॉइस में चार विकल्प होते हैं, एक का सही करना होगा, निगेटिव मार्किंग नहीं होगी। वेरी इंपॉर्टेंट ये है कि निगेटिव मार्किंग नहीं रखी गई है।
यहाँ पे परीक्षा के लिए एलिजिबिलिटी देख लेते हैं पेपर एक के लिए, जो वेरी इंपॉर्टेंट है। पेपर एक यानी नौ से दस क्लास को पढ़ाने के लिए, तो हिंदी कोड भी दिया हुआ है इसमें। तो हिंदी के लिए जो एलिजिबिलिटी है वो है कि हिंदी में स्नातक स्तर पर पठित, यानी स्नातक में आपका हिंदी होना ज़रूरी है और उसमें साथ में बीएड होना भी ज़रूरी है। इसी तरह से उर्दू के लिए स्नातक स्तर पर उर्दू होना ज़रूरी है आपका, यानी आपने स्नातक उर्दू के साथ में किया है और प्लस बीएड होना कंपलसरी है। संस्कृत के लिए भी है, स्नातक आपने संस्कृत के साथ में किया हो प्लस बीएड, यानी बीएड जो है सभी में मांगा है और साथ में स्नातक में आपका वो सब्जेक्ट में स्नातक होना ज़रूरी है, ग्रेजुएशन होना ज़रूरी है। मैथ के लिए देखते हैं, मैथ में एक्चुअली क्या है कि साइंस के साथ में भी मैथ होती है, तो स्नातक स्तर पर गणित, भौतिक शास्त्र एवं रसायन शास्त्र विषय पे आपने किया हो स्नातक या बीएड होना चाहिए साथ में, या फिर इंजीनियरिंग से आपने स्नातक किया हो जिसमें गणित की विशेषज्ञता हो लेकिन बीएड होना कंपलसरी है। तो यहाँ पे बीएड को प्रधानता दी गई है, प्राथमिकता दी गई है। विज्ञान में भी यही चीज़ है, स्नातक स्तर पर प्राणी विज्ञान, वनस्पति विज्ञान, रसायन विषय शास्त्र होना चाहिए साथ में बीएड, या फिर इंजीनियरिंग में स्नातक जिसमें विज्ञान की विशेषज्ञता हो लेकिन बीएड कंपलसरी है। सामाजिक विज्ञान की यदि हम बात करते हैं, यानी कि सोशल साइंस की यदि हम बात करते हैं, तो स्नातक स्तर पर सहायक विषय प्रतिष्ठा विषय में अंतर्गत, अब यदि आपने आर्ट से बीए किया है तो उसमें इतिहास, भूगोल, अर्थशास्त्र, राजनीति शास्त्र में से किसी दो विषय में उत्तीर्ण हो, यानी कि यदि आपने बीए किया है तो बीए में आपका इतिहास, भूगोल, अर्थशास्त्र और राजनीति शास्त्र में हिस्ट्री, इकोनॉमिक्स, पॉलिटिकल साइंस, इनमें आप ज्योग्राफी, इन दोनों चारों में से दो सब्जेक्ट आपके होने कंपलसरी हैं बीए में, तभी आप एलिजिबल होंगे। और इसकी और जिसमें अनिवार्यतः एक विषय इतिहास या भूगोल अवश्य हो और बीएड कंपलसरी है। इसमें ज़्यादा बाउंडेशन रखा गया है, एक बार फिर समझा देती हूँ। जो लोग आर्ट साइड के हैं उनके लिए सब्जेक्ट में इतिहास, भूगोल, अर्थशास्त्र, राजनीति शास्त्र में से दो विषय होना जरूरी है। इन चारों में से दो तो होना है, लेकिन जो दो विषय हैं उन दो विषय में से इतिहास एवं भूगोल होना आवश्यक है। यदि आप अप्लाई करेंगे तो आपके पास इतिहास या फिर भूगोल दो में से एक सब्जेक्ट में पास होना जरूरी है, बीए में होना जरूरी है और बीएड कंपलसरी है। ओके, पेपर एक में पूछे जाने वाले प्रश्नों की जो संख्या है वो सौ अंक इसमें होंगे। क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव टाइप के होंगे। फिफ्टी अंक जो होंगे वो शिक्षण कला एवं अन्य दक्षताओं पर आधारित होंगे। इसे हम जो है बाद में देख लेंगे, ठीक है। चलिए यहाँ पे पेपर एक के लिए अर्हता यानी कि अनिवार्यता देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे सीधी सी बात है कि बिहार नगर निकाय जिला परिषद माध्यमिक शिक्षक नियोजन नियमावली 2006 जो बनाया गया था, या फिर उच्च माध्यमिक शिक्षक के पद हेतु माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा 2019 के अभ्यर्थी भी हो सकते हैं। पेपर एक के लिए जो निर्धारित विषय है उनमें विश्वविद्यालय अनुदान आयोग द्वारा मान्यता प्राप्त किसी विश्वविद्यालय से न्यूनतम 50 परसेंट यानी 50 प्रतिशत स्नातक में होना जरूरी है और बीएड की डिग्री होना चाहिए। यहाँ पे अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग को जो है पाँच प्रतिशत की छूट दी गई है। संस्कृत एवं उर्दू विषयों में राज्य सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त बोर्ड समिति से प्रदत्त शास्त्रीय एवं आलिम की डिग्री को स्नातक के समकक्ष माना जाएगा। यदि उनके पास जो है आलिम की डिग्री है, उर्दू और संस्कृत वालों के पास मान्यता प्राप्त से प्रदत्त शास्त्रीय डिग्री है तो उसको स्नातक के समकक्ष माना जाएगा। ठीक है ना, ये यहाँ पे दिया गया है। लेकिन यहाँ पे एमए जो एजुकेशन है उसको बीएड के समकक्ष नहीं माना जाएगा। पेपर दो का देख लेते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट है। पेपर दो यानी ग्यारह से बारह के लिए जो है, तो यहाँ पे देखिए सीधी सी बात है, आपका जो स्नातकोत्तर यानी पीजी जो है पोस्ट ग्रेजुएशन वो इन्हीं सब्जेक्ट में होना चाहिए। ओके, अंग्रेजी में स्नातकोत्तर, गणित में, भौतिकी में, रसायन में, प्राणी में, वनस्पति में, सभी में स्नातकोत्तर इन्हीं सब्जेक्ट से होना चाहिए। प्लस बीएड, बीएड सभी में कंपलसरी यहाँ पे किया है। कंप्यूटर साइंस में जो है वो बीएड कंपलसरी नहीं किया है, ठीक है ना, जो कंप्यूटर साइंस में है बीएड नहीं है। क्वेश्चन पेपर दो के भी वैसे ही होंगे, सौ अंक का होगा आपका, सौ नंबर का पेपर होगा जिसमें पचास अंक शिक्षण कला एवं अन्य दक्षताओं पर आधारित होंगे। पेपर दो में कंप्यूटर साइंस के लिए जो विषय है वहाँ पे निर्दिष्ट विषय वस्तु सौ अंक का होगा, सामान्य ज्ञान एवं अन्य दक्षता की परीक्षा के लिए पचास अंक के पूछे जाएंगे। तो इस तरह से कुल डेढ़ सौ हो गए। यदि हम बात करें पेपर कितने नंबर का होगा तो सौ नंबर का हो, सॉरी डेढ़ सौ नंबर का होगा। डेढ़ सौ नंबर में सौ नंबर आपके विषय वस्तु से पूछे जाएंगे, सब्जेक्ट से पूछे जाएंगे जो आप लेंगे, और पचास नंबर शिक्षण कला एवं अन्य दक्षता से पूछे जाएंगे। इसी तरह से कंप्यूटर साइंस में भी होगा, डेढ़ सौ का पेपर होगा, सौ आपके विषय वस्तु यानी कंप्यूटर से पूछे जाएंगे और पचास आपके सामान्य ज्ञान एवं अन्य दक्षता से पूछे जाएंगे। इसके लिए भी अर्हता वही है, फिफ्टी परसेंट आपका ग्रेजुएशन यानी पोस्ट ग्रेजुएशन में होना कंपलसरी है। बीएड की डिग्री कंपलसरी है, लेकिन कंप्यूटर वालों के लिए जो है बीएड की योग्यता अनिवार्य नहीं है। यहाँ पे S T S C O B C पिछड़ा वर्ग वालों के लिए पाँच प्रतिशत की छूट दी गई है। ओके, तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमने ये देख लिया जो स्नातक स्तर पर है, ठीक है ना, इतना समझ में आ गया। अब नीचे हम देख लेते हैं थोड़ा सा, तो पेपर दो की अगर हम बात करते हैं तो इसमें भी वही है कि पोस्ट ग्रेजुएशन उसी सब्जेक्ट के साथ में होने चाहिए और साथ साथ में सब में आपका बीएड जो है वो कंपलसरी कंपलसरी है, सभी में बीएड मांगा गया है। तो यदि हम बात करते हैं अनिवार्यता की तो बीएड इसमें मांगा गया है। ओके, तो और इसमें भी बहुत सारी चीज़ें, इसमें भी पेपर अगर दो में देखते हैं तो सौ अंक आएंगे, क्वेश्चन जो होंगे वो आपके सौ प्रश्न होंगे, ठीक है।
जो जिसमें से 50 अंक शिक्षण कला एवं अन्य दक्षताओं पर आधारित होंगे।
यानी कि यहाँ पे आपका टोटल पेपर जो है वो डेढ़ सौ का होगा, सौ नंबर का पेपर जो होगा वो आपके मेन सब्जेक्ट से होगा, पचास नंबर का आपका शिक्षण कला से होगा।
अर्हता में वही है, भारत का नागरिक होना अनिवार्य है और शिक्षक बिहार नगर निकाय, जिला परिषद, माध्यमिक उच्चतर माध्यमिक शिक्षा नियोजन नियमावली या फिर अभ्यर्थी माध्यमिक उच्च शिक्षा या उच्च माध्यमिक शिक्षा जो है माध्यमिक शिक्षक पात्रता परिषद 2019 के अभ्यर्थी हो सकते हैं जिन्होंने ग्रेजुएशन पास कर लिया है, उनके लिए यहाँ पे है। यहाँ पे एक चीज़ और दिया गया है कि विश्वविद्यालय अनुदान यूजीसी द्वारा मान्यता प्राप्त किसी भी विद्यालय से 50 प्रतिशत अंक के साथ में, यानी कि ग्रेजुएशन जो आपका होगा उसमें 50 परसेंट होना कंपलसरी है और बीएड भी साथ में होना चाहिए। कंप्यूटर के लिए बीएड अनिवार्य योग्यता नहीं रखी गई है। यहाँ पे अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए जो है पाँच प्रतिशत की छूट दी गई है। तो उम्र सीमा 21 वर्ष की, कम से कम 21 वर्ष होनी चाहिए। और यहाँ पे दिव्यांग लोगों को उम्र सीमा में जो है माध्यमिक शिक्षक पात्रता में 10 वर्ष की छूट दी गई है। तो उम्र सीमा यहाँ पे है।
तो देखिए यहाँ पे सामान्य पुरुष के लिए जो उम्र सीमा रखी गई है अधिकतम वो सैंतीस वर्ष रखी गई है और पिछड़ा वर्ग के लिए चालीस वर्ष रखी गई है। सामान्य महिला के लिए चालीस वर्ष और अनुसूचित जाति और पुरुष महिला के लिए बयालीस वर्ष रखी गई है। और इसी तरह से पिछड़ा वर्ग महिला के लिए चालीस वर्ष और अनुसूचित जनजाति पुरुष महिला के लिए बयालीस वर्ष।
और यहाँ पे सामान्य लोगों के लिए माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा में 50 अंक जरूरी है। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, दिव्यांग लोगों के लिए 45 परसेंट होना जरूरी है माध्यमिक शिक्षक पात्रता, यानी नाइन से टेंथ जो आप पढ़ाएंगे उसमें। परीक्षा का जो वो देख लेते हैं, फीस देख लेते हैं। तो फीस देखिए यहाँ पे सामान्य यानी कि जनरल कैटेगरी के लिए, पिछड़े वर्ग के लिए और अत्यंत जो पिछड़े वर्ग पुरुष महिला है उनके लिए यहाँ पे जो माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा है उसके लिए यहाँ पे पाँच सौ रुपये पेपर एक के लिए है। और पेपर मतलब सिर्फ एक पेपर एक दें या पेपर दो दें, दोनों के लिए पाँच सौ रुपये है। पेपर एक देते हैं तब भी पाँच सौ, पेपर दो देंगे तब भी पाँच सौ रुपये देने पड़ेंगे। लेकिन यदि आप दोनों पेपर देते हैं तो फिर आपको आठ सौ रुपये देना पड़ेगा। इसी तरह अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के जो दिव्यांग पुरुष महिला है तो उनके लिए तीन सौ रुपये पर पेपर है। लेकिन यदि आप दोनों पेपर देते हैं, पेपर एक एवं पेपर दोनों देना चाहते हैं तो पाँच सौ रुपये है। शारीरिक शिक्षा एवं स्वास्थ्य अनुदेशक योग्यता के लिए पाँच सौ और तीन सौ है। ठीक है, ये सभी फॉर्म जो है ऑनलाइन के द्वारा भरे जाएंगे। तो ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। यदि आप एलिजिबल हैं, आपने ग्रेजुएशन किया है और बीएड साथ में है तो आप ज़रूर भरिए और वीडियो को लाइक करिए, शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करिएगा ताकि सभी तक इन्फॉर्मेशन पहुंच जाए और साथ में प्रिपरेशन के लिए जुड़ जाइए इस चैनल से। चलिए फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ हम आपसे फिर मिलते हैं, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।